नमस्कार दोस्तों, आज हम जानते हैं कि रिलायंस ये big tv जो अभी अभी बंद हुआ है और वो लोग फिर से चालू करने की कोशिश कर रहे हैं, आ, उसे स्विच करके हम dd free dish यानी जो फ्री की सेवा है डिश की, उसमें कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। पहले तो आपको ये बॉक्स जो है, इस बॉक्स को आ, उसके एडाप्टर के साथ आपको निकालना है। तीनों पिन्स यहाँ से निकालनी है और ये जो केबल होती है एंटीना की, उसे भी आपको निकाल लेना है। और इन चीज़ों को निकाल करके मार्केट से या ऑनलाइन आपको लगभग एक हज़ार से डेढ़ हज़ार रुपये में <clears throat> M P G to का free dish set top box, ये देखिए इस प्रकार का मिल जाता है। ये मैंने अभी लगा दिया है। ये लगभग एक हज़ार रुपये में मुझे ऑनलाइन मिल गया था। इसे आपको ख़रीदना है और उसी प्रकार से आपको लगाना है। टीवी के जो तीन केबल्स हैं उसी कलर में उसी पिन में लगाने हैं आपको। बाद में ये सैटेलाइट डिश की केबल है, उसे भी लगाना है। और अब जानते हैं इसको सेट कैसे करेंगे। तो दोस्तों इस टीवी को तो दोस्तों ये हमने टीवी लगा दिया है। मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ आपको क्या करना है। पहले तो जो आपको सेट टॉप बॉक्स मिलेगा उसमें जो चैनल्स होंगे, उसका जो सैटेलाइट कार्ड होता है अंदर, उसमें प्रीसेट चैनल्स आपको मिल जाएंगे। जो भी डीडी के फ्री चैनल्स हैं वो आपको सेट कर दिए हुए होंगे पहले से। उन्हीं में से कोई चैनल आपको निकालना है, जैसे कि सह्याद्री आपको दिखेगा या कोई ये बिग मैजिक है, ये देखिए। फिर इस किसी भी एक चैनल को निकाल करके इस रिमोट से आपको जो इन्फो बटन है, इंफॉर्मेशन बटन, उसको प्रेस करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे सिग्नल इंटेंसिटी और सिग्नल क्वालिटी दिख जाएगी टीवी पे। तो उस सिग्नल क्वालिटी को जो पहले यहाँ पे ज़ीरो रहेगी, जब भी आप इसमें केबल लगाएंगे तो ये सिग्नल क्वालिटी आपको ज़ीरो दिखाएगी और इसमें थोड़ी सी आपको बीस तीस परसेंट की क्वालिटी आपको दिख जाएगी इसकी इंटेंसिटी। तो आपको क्या करना है, ये सेट टॉप बॉक्स यहाँ पे रिप्लेस करके केबल लगा के टीवी ऑन करना है और इसका ये इन्फो बटन प्रेस करके ये जो इंटेंसिटी और सिग्नल वाली पेज को आपको ओपन करना है मोबाइल के ज़रिए। और उसके बाद यहाँ पे आपको ज़ीरो दिखाई देगा, इसे ओपन करके रखना है। और फिर आपको जाना है जो आपका रूफ टॉप पे जो डिश फिक्स किया है वहाँ पे आपको जाना है। वहाँ जा करके आपको उस डिश को थोड़ी सी हिलानी है, जिससे कि आपको ये फ्री के चैनल्स जो इनसेट फोर बी पे फ्री में मिल रहे हैं उस पर सेट करना है। तो ये रही हमारी डिश। तो इस डिश को, ये जो डिश है प्री इंस्टॉल, उसे आपको इनसेट फोर बी पे स्विच करने के लिए आपको क्या करना होगा, इस डिश को आपको सिर्फ यहाँ से थोड़ा सा आगे आगे पुश देना होगा। और वो पुश देने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ से थोड़ा सा पुश देना होगा, थोड़ा ऊपर से इस प्रकार और थोड़ा इस साइड से। इसके बाद और उसे आपको सेट कैसे करना है, ये देखिए, ये थोड़ा स्क्रू लूज़ करना है और ये लूज़ करना है। उसी प्रकार से इस साइड में ये स्क्रू और ये स्क्रू दोनों को लूज़ करके आपको उसे थोड़ा सा नीचे की तरफ झुकाना है थोड़ा सा, और आपको उस तरीके से सेटिंग करना है। वो सेट करने के बाद दोस्तों आपको ये फ्रीक्वेंसी बढ़ती हुई दिखाई देगी। यहाँ पे किसी दूसरे को आपको रखना है और जैसे ही आप नीचे करेंगे फ्रीक्वेंसी बढ़ने लगेंगी। बढ़ते बढ़ते आपको लगभग अस्सी तक फ्रीक्वेंसी ये, ये सिग्नल क्वालिटी आपको मिल जाएगी। लगभग अस्सी तक मिलने तक आपको सेट करना है। जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे वैसे सिग्नल क्वालिटी बढ़ती जाएगी और एक टाइम आएगा कि वो फिर से कम होने लगेगी। तब फिर से आपको उस डिश को थोड़ा सा ऊपर करना है और वहीं पे सेट करना है। फिर आपको हॉरिजॉन्टल दिशा में इस प्रकार से थोड़ा सा थोड़ा सा लेफ़्ट की तरफ आपको घुमाना होगा डिश। तो उसके बाद आपको इनसेट फोर बी के सिग्नल्स मिलने लगेंगे। एक बार आपको चैनल्स यहाँ पे दिखने लगे तो ज़्यादा चैनल्स सर्च करने के लिए आपको पहले मेनू में जाना होगा। मेनू में फिर मेन्यू में आपको जाना है प्रोग्राम सेटअप में। यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है और इसका डिफ़ॉल्ट पासवर्ड जो है वो ज़ीरो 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 है। इसके बाद ये add new program, antenna setup, add satellite सब आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे सैटेलाइट इंस्टॉल किए रहते हैं पहले से, तो आपको सिर्फ यहाँ पे ऑटो स्कैन में जाना है। इस प्रकार से अपना सेट सैटेलाइट जो है इनसेट फोर बी वो सिलेक्ट करना है, फिर डाउन करके सर्च में जाना है और ओके करना है। करने के बाद जितने भी आपके चैनल्स हैं फ्री टू एयर वो आपको दिखने लगेंगे दोस्तों। और आप अब इसमें लगभग दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे सेटिंग कर दी है, लेकिन मुझे यहाँ पे मैंने तिरानवे चैनल्स यहाँ पे रखे हुए हैं। ये कुछ इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट की तरफ से, कुछ डिस्टेंस एजुकेशन के चैनल्स हैं शायद, और इसमें आपको म्यूज़िक चैनल्स वगैरह बहुत सारे चैनल्स मिल जाते हैं दोस्तों। ये देखिए, आप देख सकते हैं इतने सारे चैनल्स आपको सेट करने के बाद फ्री में आप देख सकेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए आज तक indian टीवी जैसे बहुत सारे चैनल्स आपको दिख जाएंगे। मूवी के भी लगभग <clears throat> दस बारह चैनल्स आपको यहाँ पे फ्री में मिल रहे हैं दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।